नमस्ते मैं हूँ सौराव आप देख रहे हैं ललन टॉप ऐसा कितनी बार होता है कि हम जिन्दगी में पहले रूप पहले परदे पर कुछ घटते देखें और फिर असल जिन्दगी में भी वैसा ही हमने वीड जारा देखी है हमने उसके रिफरेंसे सुने हैं इस वक्त मेरे स तो मुझे बताया गया कि असल कहानी ये है कि इतने मुश्किल हालात से गुजरने के बावजूद हम इतने अपना सेंस आफ यूमर नहीं गमाया है इस कहानी के दूसरे किरदार है मेरे बाई तरफ बैठे मेरे इंडस्ट्री के सीनियर राजदीब सरदेसाई ये में हम सबकी कहानी में सबसे ज़्यादा चुप रहती हैं सबसे ज़्यादा खुश होती हैं सबसे ज़्यादा दुआएं मांगती हैं क्योंकि वो माह होती हैं ये हामित की माह हैं फौजिया जी बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो आपसे बाचीत के लिए आपको इस कहानी के बारे में हमित के बारे में कि ये जेल में हैं किसी लड़की से मिलने गए थे प्यार हाँ वहाँ आक्सफर्ड में थे बड़ ये कहानी मुझे ये जो मेरे साथ मेरे दोस्त जतिन देसाई हैं इन्होंने बहुत काम किया है इसी तरह से जो भारत और पाकिस्तान के बीच जो प्रिजनर्स होते हैं जो कैदी हैं उनको किस तरह से रहा किया जाए जतिन मेरे सीनियर ह मेरे सीनियर के भी सीनियर है और हमारे बड़े पुराने दोस्त है तो इन्हों ने मुझे बताया कि वो आ रहे थे आप फौजिया जी से मिले करीब दो साल पहले मुझे लगता है और दो तीन साल हो गए होंगे और तब मिले थे स्टूडियो आये थे उसके बाद जब भी कोई मामला कहा रुक जाता था या आगे बढ़ता था या दिल्ली आ रहे थे तो वो मुझे मुझे संपर्क करते थे तो इस बार जब मैं पाकिस्तान गया इतने सालों बाद मैंने सोचा है यार ये जब हम तो हाफिज साइद के बारे में जरूर मामला उठाएंगे दाओद इबरहीम के बारे में उठाएंगे लेकिन उससे तो कुछ होना नहीं है हमें एक ऐसी चीज़ को पाकिस्तान के सरकार के सामने लाना चाहिए जो मुझे लगा कि जरूरी है कि ये जो पीपल टू पीपल कांटक की हम बात करते हैं कि आम जनता को एक जुट कैसे किया जाए उसमें एक व्यक्ती है एक स्टोरी है जिससे मुझे लगता है कि आम जनता को लगेगा कि यार कम से कम हमारे में इतनी तो Humanity इतनी तो हमदर्दी होनी चाहिए इतनी तो इंसानियत होनी चाहिए कि आप किसी को जेल में इस तरह से रखते इतने सालों के बाद और रिहा कीजिए और इमरान सहाब से पुरानी दोस्ती है इस वज़े से क्रिकेट की वज़े से वो मेरे फादर के बड़े दोस्त थे अच्छा हाँ वो मेरे फादर के जूनियर थे अज आप जूनियर और सीनियर की बात कर रहे हैं तो फादर के जूनियर थे और जब वो पहली बार इंडिया आये थे 1977 में तो मेरे फादर के जो कंटेंपरी थे मुश्ताक मौम्मद वो इमरान साब को मेरे घर लाये थे तो तब से मेरी उन से राफ़ता है और मैंने सोचा कम से कम वो पुरानी मुलाकात को या पुरानी दोस्ती को एक तरह से याद दिला कर इमरान साब को कहते हैं कि हमेद अंसारी की स्टोरी सुनिये और फिर आप तैक कीजिए कि उनको यहाँ आप पाकिस्तान जेल में रखेंगे या रिहा करेंगे यहाँ पे आप वीडियो को पॉस लगा के वो पहले बात्चीत दिखा दिजेगा जो राजदीप ने इमरान से सवाल पूचा आपका तीसरा रिक्वेस्ट है वो तो इन्शालला मैं भी चेक करेंगे दिस फरस्टाइब और इसके पर तो इन्शालला वीला बेस्ट सवाल पूचा और उसके बाद फैसला हुआ पर इस सब के शुरुआत हामिद साहब आपसे हुई जब इन्होंने पहली दफ़ा कहा कि वो मैं हामिद अंसारी की माँ से मिला तो मैं सोचने लगा कि यार वाइस प्रेजडेंट जो रहे हुए उनकी माँ तो बहुत उम्रदराद होगी मतलब एकदम से मैं कनेक्ट नहीं कर पाया हम लोगी लिफ्ट में बातचीत हुई थी पर बाद में फिर आज़ी कामिद अंसारी की मदर से मिलके आए हैं तो अच्छी बात है लेकिन मामला क्या है क्या था मामला शुरुआत कहां से हुई इष्क कहते हैं शायरी में की संगीन हो जाता है पर आपके मामले में तो वाकरित अभर 있을के पीछ संगीनों के पीछे पूँचा दिया इसने बस ये मैं एक जम्मले में बोलना चाहता हूँ कि शादी के चेकर में बर्बादी हुई हुई, तो शादी यह खली यह था कि उसके घर वाले उसकी यशादी. पर्क में कैसे आयां आप लोगा? इंटरिएट की जरीये, सबकी तबाई हुए हुआ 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 है. और बस दीरे दीरे बातें आगे बढ़ती गई और बस फिर जब बात आगे निकल चुकी थी तो बोले चलो ठीक है तो घरवालों को बता के जाए थे नहीं अच्छा तो मतलब अमूमन कहानियों में लड़कियां घर छोड़के भागती है या लड़के लड़की दोनों भाग लाने मदद के तौर पर गया थे कि चलो उसको वहां पर चूंकि उसके घरवाले उसके जबरन शादी करा रहे थे कहां पर रहती थी वो पाकिस्तान में पाकिस्तान तो बहुत बड़ा है कोहाट एक शहर कर नाम चोटा सा गाओं है कबाईली इलाका आपको वही मिला था पर किसे दाकिल हुए आप बस अफगानिस्तान के रास्ते से गए थे पहले वीजा की कोशिश की लेकिन वीजा मिल नहीं रहा था और दूसरी तरफ जो लोग एक दोस्त बनके सामने खड़े थे तो उन लोगोंने मिस गाइड किया उन लोगोंने उकसा दिया कि अगर तुम नियत गलत नहीं थी मैं जारता लड़की के लिए पाकिस्तान के खिलाफ तो मेरी कोई नियत थी नहीं अब लोगों जाएंगे अब यह दोस्तों के बरोसे पर था मैं वहां पर जब वहां पहुचा तो इन ही लोगोंने मुझे फंसा दिया अच्छा उनको लगा हुआ सबसे पहले कोहाट की किसी जेल में रखे थे तकरीबन तीन-चार दिन उसके बाद वहां से पिशावर की जेल में किसी बेज दिया खुफिया जेल थी जमीन के नीचे थे उसके बाद जैसे हम लोग यह न्यूज रिपोर्ट में ही पढ़ते हैं कि अंडा सेल ऐसी सेल वैसी मतलब जमीन के नीचे काल कोटरी बोल सकते हैं वहां पर तीन साल वहां गुजारे उसके बाद सजा करके मुझे पिशावर सेंटर जेल भेज दिया गया तब मुझे बोलते हैं जिसकी लाटी उसकी भेंस तो उनलों के दिल में जो आया उनलों ने इल्जाम लगा दिये जज के सामने जरे वगरा बस ऐसी उनलों ने कोट मार्शल का सेशन बस एक बंद कमरे में बोल दे कि यहां पर कुर्से टेबल लगा लो यह अदालत हो गई तो वहां पर बस कोट मार्शल सेशन हो गया और कुछ बोले नहीं कि क्या होना है क्या डिसिजिजन नहीं सुनाया बरताफ कैसा होता था जेलों बहुत मारते पीटते थे खाना क्या कैसा रहता था जेलों में जो पहले तीन साल गुजरे तो वहां पे सक्ती बहुत ज्यादा थी मार पीट भी काफी हुई टॉर्चर कैसे करते थे मतलब आदी राथ जब भी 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 उठा लिये तो बस उन्हों ने ये फिर बाह बाद में इलाज भी कराया इसका लेकिन पेशावर जेल में खुफियावलों ने नहीं कराया था तो ऐसी सक्तियों होती रहती हुई इक सवाल ठाव सब कुछ बीत रहा था पर कुछ होता है बीतर है एक अकीदा होता है इक भरोसा होता है जो हमें पुश करने के लिए कि नहीं नहीं टिके लेना है वो क्या था बीतर? ये पहले तो मैंने उम्मीद छोड़ दी थी कि मैं वापस जाओंगा लेकिन जैसा कि मेरी माँ ने पहले भी बताया था कि ये लोग उम्रा पे गए थे मका दो हजार तेरह में और वहां पे इन्होंने मन्नत की थी कि भाई अगर मैं वापस आ गया तो ये फिर जाएंगे मुझे लेके तो बस ये कुद्रत का करिश्मा देंगे कि मुझे खौब में आ गया कि मैं अपने घरवालों के साथ जा रहा हूँ उम्रा के लिए 2013 में ही मुझे भी ये खौब आया गरिफतार हुए थे आप 12 में 12 में और जब मैं खौफिया में था तो वहां पर मुझे खौब बस ये मेरे लिए मुटिवेटिंग फैक्टर हो गया कि मुझे मां से वापस मिलना है अब मुझे जाना है एक निशानी मिल गई थी मुझे तो बस जब निशानी मिल गई है तो बस अब फ़ली इंतेजार है कि अच्छा जब पिशावर जेल में थे तब सश्चरम कारावास था क्या जिसको हम कैदे बामशक्कत कहते हैं काम पर रोते थे वहां पे काम भी होता था बास दवपां पे कभी सक्त होता था कभी नर्म हो जाता था, कुछ एक फिक्स नहीं होता था महाँ पे, किस तरह काम होते था, कुछ कारी करी करते थे, क्या करते थे वहाँ पे कभी सफाई अफाई काई काम ज्यादा होता था, अभी चूंके मैं एडुकेटर था, तो कभास दाफा उनलों बोलते थे, कि कुछ लिखने इखने का काम भी दे देते थे, क्या पढ़ाई किया आपने, मैंने एंजिनिरिंग किया, उसके बाद एंबीए किया, बी टेक प्लस एंबीए, येस, अच्छा, तो दूसरे कैदियों का बरताव कैस इसा कुछ रहता तक नहीं है, हिंदोस्तान का कैदी है, तो इससे बात कम करनी है, ज्यादा करनी है, देखिए, मैं ये कह सकता हूं कि अच्छाई बुराई हर इनसान में होती है, तो एक कबीला या एक कौम या एक मुल्क शहर ये बहुत बड़ी चीज हो गई, तो गरम धं अच्छाई होता ता, तो फिर मदद की ख़ब कैसे आई, ये रहाई की मदद की रहाई की रहाई की ऐसा हुआ की तूस्डे की मौनिंग मैं बस सुबा उठा हुआ था और साड़े-शे बज़े मेरे पीछे दिप्रिस्ट उप्रेड़ेंट आई थे और बोले की तुमारे प मैं बस अब तो एक लम्हा भी वेस्ट नहीं करना है, जल्दी मैंने अपने ड्रेस चेंज की है, जुते उते पहने, अब तो पलटना है नहीं, तो बस गाड़ी में फिर निकाल लिए उन लोग ने फिर बस जैसा काफिला बन गया, चलते गया आगे, पहुँच गए, क्या एक आखिरी सवाल आपसे फिर आपकी मदर से बात करेंगे, उनसे भी एक दोई चीज़ें पूचेंगे, क्या सबक देंगे उन सब को जो फेस्बुक पे प्रेम कर लेते हैं और फिर उस प्रेम के लिए सारी रिस्क भी लेने लगते हैं, रिस्क मत लेना, नहीं लेना, और फेस्बुक पर मत करो, अमने भी आपसे इतना प्रेम करती है, फेस्बुक के बरोसे मत करो, ये चर्चा फेस्बुक पे है, मजा बस एक लुक में है, सबसे पहले तो आप मेरी चाची की उमर की हैं, आपको बहुत-बहुत मुबारक बाद, मतलब बेटा घर वापस आगया, इस से जादा तो कोई खुशी हो इनी सकती है, खुब सारे पकवान बन रहे होंगे, इनको क्या पसंदे खाने में, अभी खिलाया ना गुलाब जामुन, वो अभी सर की तरफ से हम घर जाएंगे, तो देखेंगे जो भी रहेगा, खुब दुआएं की हिम्मत कैसे दी, खु हम अकेले तो बहुत छोटे हैं, यह सारे लोग हमारे साथ जुडे थे, जब इतना सारे लोग रहते हैं, तो अपने आप ही हिम्मत आ जाती है, चुटी भी कितनी छोटी से रहती है, लेकिन उसके साथ एक काफिला रहता है, तो भी चटती जाती है दीवारों पर, तो ऐसे ह हमारे साथ भी एक पोर्स था जैसे, हमारे अच्छे लोगों का, पाकिस्तान के अच्छे लोगों का, यहां के अच्छे लोगों का, तो एक मोटिवेशन भी होता था, और गिव अप तो नहीं करना है, I cannot give up on any cost, तो बहुत यह और भावक हो जाएंगे, और मैं वो चाहता न इवालादों को, हिंदुस्तान की जो हैं, माय तो सबकी साजा होती हैं, क्या सलाध देंगी रामित का मामिला देखने के बाद? जे हामिद का मामला देखने के बाद तो मैं यही कहूंगी कि शायद मेरे अंदर कोई कमी रही होगी कि जो कम्यूनिकेशन गैप रह गया कि बच्चे पूरी तरह से खुल करके अपनी मावं से अपने दिल की बात नहीं कह पाती हैं और अपने दोस्तों अपने दिल की बात मानते हैं जो कम तजुर्बा होने के वज़े से कभी कभी गलत कदम उठा लेते हैं तो माएं और अपने प्यार को बढ़ाएं और बच्चों को इतना प्यार दें कि वो सबसे अच्छा दोस्त अपने मा को समझें और अपने आप फैसला लेने से पहले उनको जरूर बताएं, माबाप कभी भी उनका बुरा नहीं चाहेंगे, जरूर उनके साथ अच्छा ही वो करेंगे, तो यह शायद अगर ऐसा रहता था, तो एनिवे जो होना रहता है वो हो गया, और यह भी मैं जो हामित बार बार पच् से एक इनसानियत की हमदर्दी, क्योंकि जो लड़की का वो जिक्र कर रहा है, जिसके लिए वो एकदम से पागलपन सवार था कि मुझे उसकी मदद करनी है, तो मदद इसलिए इस तरह से करनी थी, क्योंकि जब जो सोशल मीडिया के जो और लोग थे, जब उन्होंने उस ज करके उस लड़की का वो खंदान का पता लगाया, तो पता चला कि उस लड़की को जिरगा के डेसिजन के मताबिक फोर्स करके कोई दूसरे फैमली में जबरदस्ती किया गया था, क्योंकि वहां का कस्टम है, जिरगा वहां पंचाइद को बोलते हैं, वानी की रसम के मताब जवान लड़का है, प्रेम है, इनसानी चीज़ है, फितरत है, तो उसके खातिर लेकिन लोगों का उकसाया जाना, जजबाती बना देना, प्रोवोक करना कि तुम नहीं आओगे, तो उसके साथ जिरगा जो है, वह बहुत खराब फैसला कर देगा, तो जब एक लाइफ की बात आजाती है, लाइफ इस डिफरेंट, प्रेम इस डिफरेंट, और यहां जब लाइफ और प्रेम दोनों एक ही जग यूनिटेड हो जाता है, तो ज्यादा वो हो जाती है, मोटिविशन बढ़ जाता है, और इसमें उन्होंने नहीं सोचा कि मेरा कदम जो है, वो सही है या गलत है, एनिवे, गलती हुई है, नहीं होनी चाहिए थी, फिर भी जो हो गया, पास्ट इस पास्ट, नाव हम अच्छे दिन की शुरुगात करेंगे, अच्छे दिन आएंगे, आगे हैं, आगे हैं, किसी के तो अच्छे दिन आगे, चलिए, एक तो बात ये कि माएं ऐ ऐसी होती हैं, कि बेटे का दोश भी ले लिया, कि मेरी परवरिश में कोई कमी रही होगी, लेकिन उसके पीछे का सबक बहुत इंपोर्टेंट है, कि अपने बच्छों से खूब बात करिये, ताकि वो मिना जिजग कह सकें, और हामिद के अंदर जिन्दगी खूब गुलज हैं, दीललन टॉप डाट कॉम